अगर हम बात करें इसके टेक्सचर की तो इसका जो टेक्सचर है आप लोग देख सकते हैं। भयंकर। तो आपको ये कुछ इस तरीके के Hey everyone welcome welcome back to my channel this is Mamta और आज मैं आपके साथ रिव्यू करने वाली हूँ Good Vibes rose hip serum का। आप लोगों ने मुझे कमेंट्स में बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किया था इसका रिव्यू करने के लिए तो मैंने फाइनली ये परचेस कर लिया था एक महीने पहले ही। और मैंने इसे अप्लाई किया है पूरे एक महीने तक। इनफैक्ट ये मेरी दूसरी बॉटल है जो मैंने परचेस किया है। तो मुझे फाइनली लगा कि ये सही टाइम है, अब मुझे इसका रिव्यू कर लेना चाहिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो मुझे कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में रिसीव हुआ है। ये है इसकी आउटर पैकेजिंग और जो मुझे अंदर से रिसीव हुआ है वो है ये बॉटल और ये आपको मिल जाती है टेन एमएल की। इसका जो प्राइस है वो टू फिफ्टीन है, पर ये हमेशा डिस्काउंट में रहता है अमेजन पर और पर्पल की वेबसाइट पर भी तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके साथ आपको ड्रॉपर मिलता है और ये आपको डार्क ब्लू कलर की बॉटल में मिलती है, जो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि डार्क बॉटल में अगर कुछ कोई भी सिरम या कोई भी ऐसे स्किन केयर प्रोडक्ट्स होते हैं तो वो सेफ रहते हैं आपकी सनलाइट से तो बहुत अच्छी पैकेजिंग मुझे इसकी लगी। अगर हम बात करें इसके टेक्सचर की तो जिसका टेक्सचर है वो आप लोग देख सकते हैं। आपको ये देखने से लग रहा होगा कि इसका टेक्सचर जो है वो ऑयली सा टेक्सचर है, पर ऐसा नहीं है। इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा ऑयली साइड जाता है, पर एकदम ऑयली भी नहीं है। अगर आप कोई सीरम यूज़ कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि सीरम का टेक्सचर थोड़ा वाटरी होता है, पर ये वाटरी फॉर्म में नहीं है, ना ही ये ऑयल फॉर्म में है, तो ये बीच में कहीं है। और जब आप इसको अप्लाई करते हैं तो आप खुद देख सकते हैं ये इंस्टेंट आपको एक ग्लो देता है, एक ड्यूई सा लुक देता है। आप लोग देख सकते हैं कितना सुंदर एकदम लगाते ही शाइन करने लगती है आपकी स्किन। तो कुछ ऐसा ही काम ये आपकी स्किन पर करता है। तो जब मैंने पहली बार इसे अप्लाई किया था तो मुझे काफ़ी इसका टेक्सचर अच्छा लगा था और ये लॉन्ग लास्टिंग है, काफ़ी टाइम तक आपके स्किन पर रहता है। इवन अगर आपकी स्किन ऑयली है तब भी आपकी स्किन बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेती है इस सीरम को। तो हम लोग देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या चीज़ें मेंशन की है। इसमें लिखा हुआ है कि आपको फेस क्लीन कर लेना है, then आपको दो तीन ड्रॉप्स अप्लाई करना है अपने ओवरऑल फेस पर और जेंटली मसाज करनी है। बहुत इजीली एब्जॉर्ब हो जाती है आपकी स्किन पर। और इसमें डिस्क्लेमर भी दिया हुआ है, आपकी आई के अंदर ना घुसे तो आपको इसका ख्याल रखना है और इसको कूल और ड्राई प्लेस में ही स्टोर करके आपको रखना है, सिर्फ एक्सटर्नल यूज के लिए ही है। पैच टेस्ट ज़रूर कर लेना है आपको इसको अप्लाई करने से पहले। और ये चिल्ड्रन के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, बट इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है। कभी कभी किसी किसी को आ, कुछ कुछ इंग्रेडिएंट्स नहीं आ, सूट होते हैं, तो इस वजह से इन्होंने पैच टेस्ट के लिए बोला है। और इसका प्राइस जैसे कि मैंने आपको बता दिया है टू फिफ्टीन रुपीज़ है और ये आपको टेन एम एल मिल जाती है। तो आप जब भी इसे परचेस करें आप हमेशा पैच टेस्ट कर लें। किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले आपको पैच टेस्ट ज़रूर कर लेना चाहिए। मेरी स्किन पर तो इसने ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं किया है और ये बहुत सारी चीज़ें क्लेम करता है, मतलब ऑलमोस्ट सारी ही चीज़ें क्लेम करता है कि आपकी स्किन ब्राइट हो जाएगी, आपकी पिगमेंटेशन दूर हो जाएगी, ग्लो करने लगेगा आपका स्किन और और भी बहुत सारी चीज़ें, आपकी ऑयली स्किन, ड्राई स्किन सब पे जाएगा। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसने मेरी स्किन पर कैसा काम किया है। तो जब फर्स्ट टाइम मैंने इसे अप्लाई किया था तो आ, मेरी स्किन बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग फील कर रही थी और आ, एक you know instant glow मेरी फेस पर मिला था, वो शायद इस सीरम की वजह। और इस सीरम काफ़ी टाइम तक मेरी स्किन पर रहा और अच्छा खासा ग्लो मेरी स्किन को मिलता रहा। देन मैंने एक हफ्ते तक इसे यूज़ किया तो मुझे एज सच कोई मेरी स्किन ब्राइट नहीं लगी और लेकिन ग्लो मिल रहा था, आ, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं था। फिर मैंने धीरे धीरे सोचा कि मे बी कोई साइड इफेक्ट करे, क्योंकि अभी तक मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं, आप लोगों ने अगर मेरी वीडियो देखी हो तो हर किसी सीरम ने मेरी फेस पे साइड इफेक्ट किया है। तो मुझे लगा मैं और ट्राई कर लेती हूँ, मे बी ये कोई साइड इफेक्ट करे, कोई एलर्जी ऐसा ऐसा कुछ करे तो। लेकिन एक हफ्ता हुआ, दो हफ्ता हुआ, ऐसा कुछ भी मेरी स्किन पर नहीं हुआ। धीरे धीरे मैंने नोटिस किया कि जो मेरी स्किन है वो हाँ ग्लो कर रही है और टेक्सचर भी मेरी स्किन का काफ़ी अच्छा हो रहा था। अभी मैंने अपनी स्किन पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया है। आ, इसको लगाने के बाद मेरी स्किन ग्लो कर रही थी। मेरी स्किन पे जो you know जो पिंपल थे वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा कम होने लगे। और क्योंकि और सीरम अगर हम यूज़ करते हैं ऑयली स्किन पर तो एकदम से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली होने लगती है और स्वेट निकलने लगता है, जिसकी वजह से पिंपल भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। लेकिन इस सीरम के साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। इसने मेरी स्किन पर बहुत अच्छा काम किया और अभी भी मैं इस सीरम को यूज़ कर रही हूँ और मैंने ये दूसरा बॉटल परचेज़ किया है क्योंकि मुझे ये सीरम बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, इस वजह से मैंने इसे दोबारा परचेज़ किया है। और मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोगों ने मुझे ये सजेस्ट किया और मैंने इसे परचेज़ किया। मैंने आज तक इसे परचेज़ नहीं किया था, ये मेरी फर्स्ट परचेज़ ही थी क्योंकि सीरम इतना अच्छा काम करता है आपके स्किन पर। मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है, अगर मेरे स्किन पर इसने बहुत अच्छा काम किया है तो I am sure ये सारी स्किन पर बहुत अच्छा काम करेगा। आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कर सकते हैं, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है, आपको अच्छे खासे डिस्काउंट पर भी ये मिल जाता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप इसे ज़रूर एक बार you know try करें, आप इसे परचेज़ करें। अब मैं आपको इसको एक बार लगा के दिखा देती हूँ अपनी स्किन पर भी। तो आपके आपको इसकी दो तीन ड्रॉप लेनी है। अगर आपकी ड्राई स्किन है आप ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन ऑयली स्किन के लिए दो तीन ड्रॉप काफ़ी है। उसके बाद आपको इसको फिंगर टिप की हेल्प से हल्के हाथों से मसाज देनी है। आप देख सकते हैं इसका इफेक्ट।
इसको लगाते स्किन इतना अच्छा फील करती है। ये देखिए, अगर इसको लगाने के बाद आप मेकअप करते हैं ना तो आपका मेकअप भी बहुत देर तक टिका रहता है और एक अच्छा सा ग्लो आपके मेकअप में मिलता है। बहुत अच्छा लगता है इसके बाद आपका मेकअप। ये देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा सॉफ्ट, इंस्टेंट आपकी जो स्किन है वो सॉफ्ट हो जाती है, एक स्मूथनेस आपके स्किन पर आ जाती है। बहुत अच्छा ये काम करता है इवन ऑयली स्किन पर। तो ये जैसा क्लेम करता है वैसा ही ये इसका रिजल्ट भी है। और लेकिन आपके स्किन ब्राइट हो ऐसा तो मेरे स्किन पर कुछ नहीं हुआ कि मुझे अपनी स्किन ब्राइट लगे, लेकिन हाँ मेरी स्किन पर ग्लो ज़रूर है और काफ़ी हद तक मेरा टेक्सचर स्किन का बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया है। ब्रेकआउट्स मेरे काफ़ी कम हो गए हैं, मेरे जो पिगमेंटेशन थी वो भी कुछ हद तक कम हो रही है। तो आ, ये स्किन ब्राइटनिंग सीरम तो नहीं मैं इसे बोलूँगी, लेकिन हाँ ये आपकी स्किन पर ग्लो ज़रूर लेके आता है। बहुत ही अच्छा सीरम है, वर्थ इट है, बहुत कम प्राइस के साथ आपको ये मिलता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप ज़रूर इसे एक बार ट्राई करें। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो येस गाइज, ये था मेरा रिव्यू इस प्रोडक्ट के लिए। I hope आपको ये रिव्यू हेल्पफुल लगा हो। मैं जानती हूँ आप में से बहुत लोगों ने मुझे बहुत सारे प्रोडक्ट्स के लिए रिव्यू करने को बोला था, पर आ, मेरी कोशिश रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को परचेस करूँ और उन्हें अप्लाई करके आपके सामने उनका रिव्यू रखूँ। लेकिन मैं एक साथ इतने सारे प्रोडक्ट्स को अपने फेस पर अप्लाई नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि आप लोगों ने मेरा अगर पुराने रिजल्ट्स देखे होंगे तो कुछ तो इतने डिज़ास्टर रहे हैं मेरे स्किन के लिए कि मेरे पिंपल वगैरह काफ़ी ज़्यादा आ गए थे और मुझे बहुत टाइम लगा उन्हें रिकवर करने में। तो इस वजह से मैं धीरे धीरे कोशिश कर रही हूँ आपकी सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं मैं सबका रिव्यू दूँ। अगर किसी का रिव्यू अभी भी रह गया हो तो आप वेट कीजिए, मैं ज़रूर उसका रिव्यू करूँगी। I really hope कि आपको ये वीडियो, ये रिव्यू आपको अच्छा लगा हो। आ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.